गाइस, स्वागत है आपका Startup Talk यूट्यूब चैनल में। और गाइस, जैसा कि मैंने प्रॉमिस किया था बॉलीवुड टॉक पर कि बहुत ही जल्द मैं Earn Money Online से स्पेशली स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि स्टूडेंट्स को पैसा कमाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है आजकल। तो गाइस, यहाँ पर ना मैं आपको एक माइंडसेट बताने वाला हूँ कि आप किस तरह से पैसे कमा सकते हो। जी हाँ दोस्तों, तो यहाँ पर आपने बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट कर लिया होगा ऑनलाइन अगर आप पैसा कमाने के चक्कर में हो, और काफ़ी स्टूडेंट्स ने तो अपने पैसे भी काफ़ी ख़राब कर लिए होंगे। और गाइस, मैं यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ, एक सही आपको सजेशन देने वाला हूँ कि किस तरह से आप ऑनलाइन पैसे कमा सकते हो। जी हाँ दोस्तों, तो सबसे पहले जो स्टूडेंट्स हैं ना, उनको अपने मतलब ऐसा होता है कि यार मेरे को पाँच सौ रुपये डेली के मिल जाए, हज़ार रुपये डेली के मिल जाए तो मज़ा ही आ जाए। तो गाइस, यहाँ पर जो वो चीज़, उनका जो माइंडसेट होता है ना, उनका माइंडसेट होता है हमें कोई ऐप मिल जाए या हमें कोई डाटा एंट्री का काम मिल जाए जहाँ से हमको बस कुछ क्लिक्स करने हो और हमको पैसे हमारे अकाउंट में आ जाए, बस हमें और कुछ नहीं चाहिए, हमारे पेटीएम वॉलेट में आ जाए। गाइस, ये वाला माइंडसेट है ना, इसी माइंडसेट की वजह से ज़्यादातर लोग जो है वो पैसे नहीं कमा पाते और ख़ास करके स्टूडेंट्स आप अपना काफ़ी सारा टाइम जो है यहाँ पर बर्बाद कर देते हैं। तो गाइस, जो स्टूडेंट्स है ना, उनको मैं ये सजेशन देना चाहूँगा कि अगर आप विदाउट Investment कुछ भी पैसा कमाने की सोच रहे हो तो आपको लर्निंग करनी पड़ेगी, आपको कोई ना कोई एक स्किल सीखना पड़ेगा और स्किल सीखने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता आजकल के टाइम में। और अगर आप सिर्फ एक स्किल सीख लेते हो, उस एक स्किल से आप काफ़ी अच्छा पैसा कमा सकते हो। और वो जो स्किल होगा ना, वो सिर्फ अभी आपकी पैसे कमाने में हेल्प नहीं करेगा, बल्कि आपकी पूरी लाइफ हेल्प करेगा वो एक स्किल पैसा कमाने में। अब हो सकता है कि आप फोटोशॉप में बहुत अच्छे बन जाओ, आ, कुछ टाइम लगा कर आप फोटोशॉप सीख जाओ, लाइक पाँच छः महीने आपको लगेंगे। वो जो टाइम होगा वो आपको पूरी लाइफ पे कर सकता है, क्योंकि आप हो सकता है कि आप कॉलेज के बाद या स्कूल के बाद सिर्फ आप फोटोशॉप से ही पैसे कमा रहे हो, या हो सकता है कि आप web development सीख लो और web development से ही पैसे कमा रहे हो। तो गाइस, वैसे तो यार बहुत सारे जो आजकल यूट्यूबर्स है वो तरह तरह की ऐप्स, trading apps ये सब प्रमोट करते रहते हैं और भाई ऐसे बोलते हैं कि अपनी ओपिनियन दो जिससे आप पैसे कमा पाओगे, या फिर ग्राफ प्रेडिक्ट करो ऊपर जाएगा नीचे जाएगा तो आप पैसे कमा पाओगे। तो गाइस, ये सब चीज़ें फ्रॉड होती है, इसमें आपका पैसा जाने वाला है, वो हंड्रेड परसेंट डिसाइडेड है। तो गाइस, यहाँ पर अगर जैसे मैंने खुद भी ऐसे ही स्टार्ट किया था, मैंने फ़ोटोशॉप से स्टार्ट किया था, लाइक मैंने बहुत सारे काम ट्राई किए थे, लेकिन उनमें जो एक फ़ोटोशॉप था उसमें मेरा इंटरेस्ट काफ़ी ज़्यादा आ गया था और उसमें मैंने logo design करने से ही स्टार्ट किया था, जिसमें मैंने एज अ स्टूडेंट काफ़ी अच्छे पैसे कमाए थे logo design करके। और ऐसा नहीं है कि बहुत सारी टेम्पलेट्स वगैरह होती है वो मैं यूज़ नहीं करता था, मैं बहुत ही खुद बनाता था फ़ोटोशॉप में डिज़ाइन <clears throat> फोटोशॉप में डिज़ाइन करके। तो गाइस मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा, आप कोई भी स्किल सीख सकते हो, लाइक ग्राफिक designing हो गया, मतलब आजकल एआई भी बहुत ज़्यादा आ रहा है, एआई, मशीन लर्निंग, ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा, मतलब जो पिछले स्किल्स होते थे ना उनको एआई वगैरह रिप्लेस कर रहा है। तो अगर आप एआई सीख लोगे तो आपके पूरी लाइफ काम आएगा, क्योंकि फ्यूचर आने वाले टाइम में एआई ही जो है वो हर जगह यूज़ होने वाला है। तो ऐसे में दोस्तों मैं आपको ये सजेस्ट करूँगा कि आप कोई शॉर्ट टर्म data entry इस इन सब चीज़ों में टाइम वेस्ट मत करो। आप कोई एक स्किल पकड़ो और उसको सीखो, और मतलब चार पाँच महीने में इतना टाइम तो लोग मतलब वेस्ट कर वेस्ट ही कर देते हैं इतना टाइम तो आपने भी देखा होगा। और हो सकता है कि आपने खुद तरह तरह की ऐप्स यूज़ करने में अपने काफ़ी ज़्यादा टाइम वेस्ट कर दिया हो, और अब आप सोच रहे होगे कि यार इस इस टाइम में तो मैं कुछ सीख ही लेता। तो गाइस आप कुछ सीख लोगे तो वो आपके पूरे लाइफ काम आएगा, आप उससे कैसे भी पैसे कमा सकते हो। दोस्तों I hope ये जो मैं आपको mindset बता रहा हूँ ये आपको समझ में आ रहा होगा कि मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ। तो, तो गाइस अगर आप चाहते हो कि मैं इस इससे रिलेटेड अपनी, जैसे मैं logo designing से कैसे पैसे कमाए थे उसके बारे में आपको बताऊं कि मैंने कैसे किया था, ताकि आप सेम चीज़ को कॉपी करके वो चीज़ कर सको, तो मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। तो मैं जो नेक्स्ट वीडियो होगी उसमें आपको बताऊंगा कि मैंने logo designing से कैसे पैसे कमाए थे एज ए स्टूडेंट, तो जिससे आपको भी पता चल जाएगा कि क्या-क्या चीज़ें पॉसिबल है। तो जी हाँ दोस्तों, तो इस वीडियो में बस मैं आपको यही बताना चाहता था कि फालतू की चीज़ों में मत आओ और कोई ना कोई स्किल सीख लो, और वो स्किल सीख के आप पैसा कमा पाओगे। वो स्किल सीख के कैसे पैसा कमा पाओगे उसके बारे में भी मैं अपकमिंग वीडियोस बनाने वाला हूँ। तो बस गाइस इस वीडियो में यही कहना था मुझे। I hope ये वीडियो पसंद आई होगी, इसमें मैंने कुछ कट वगैरह नहीं किया। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक ज़रूर कर देना और <clears throat> Startup Talk को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, ताकि आने वाली जो इंटरेस्टिंग वीडियोस होंगी वो आप मिस ना कर पाओ। और मैं हर वीडियोस में कुछ ना कुछ ऐसा करूँगा कि आप उससे कुछ नया सीखो, मतलब नया सीखो, आपको कुछ फ़ायदा मिले हर वीडियोस में। तो जी हाँ दोस्तों, अगर आप जुड़ा रहना, जुड़े रहना चाहते हो Startup Talk के साथ तो सब्सक्राइब कर सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।